अब ये जो भक्ति का स्वरूप होता है, ये मत समझिए कि इसमें कुर्बानियां नहीं करनी पड़ती या बड़ी आसानी से ये भक्ति मिल जाती है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। एक बार इसमें लिखते हैं हमारे जो हमारे ग्रंथ में कि शाम से दिल का लगाना कोई मजाक नहीं, जीते जी जान से जाना कोई मजाक नहीं। भजन है ये। मोहब्बत जिनसे करनी है बिना देखे अचंबा है, याद में आंसू बहाना कोई मजाक नहीं। निशान ना मिले बेनिशान से बात करें, आवाज दे के बुलाना कोई मजाक नहीं। यानी बेनिशान उस परमात्मा से प्रेम किया भी तो कैसे किया जाए, कोई आसान थोड़ी है। फिर भी लोग करते हैं, भाव करते हैं, और भाव के जरिए ही परमात्मा से कनेक्ट हुआ जाता है। एक बार एक लेडी, एक भक्तानी हमारे यहाँ गुरुदेव की एक शिष्या जैसे आप कह सकते हैं, संसार में रहते हुए गुरुदेव से कनेक्टेड हैं। एक दिन दर्शन करने के लिए गई, जैसे हम लोग साल में 3-4 बार जाते हैं, हर 3-4 महीने में एक ऑप्शन होता है, आप चाहें तो जा सकते हैं। तो वो जब गई वहां पर दर्शन करने के लिए, तो गुरुदेव के लिए बांसुरी लेकर गई। अब प्रभु के मन में भाव था कि बांसुरी गुरुदेव को भेंट की जाए, प्रभु बजाएंगे तो वो जो मेरे कन्हैया, मेरे श्याम, मेरे प्रभु, जिनके प्रति वो प्रेम का भाव है, तो आनंद आएगा उनको उस रूप में दर्शन करते हुए उनको देखेंगे। तो मन में बड़ा भाव था, प्यार था। अब गए प्रभु के चरणों में, बांसुरी भेंट की और बड़े प्यार से प्रार्थना करी। गुरुदेव ने कहा क्या लेकर आए हो, की ले आई है? तो कहते जी बांसुरी लेकर आई हूँ। अच्छा, बांसुरी को अपने सुंदर कर कमलों में उठा लिया गुरुदेव ने। तो उसने वो बड़ी खुश हुई कि चलो गुरुदेव ने स्वीकार किया, बहुत बड़ी बात है। फिर उसने प्रार्थना करी, स्वामी जी बजा के दिखाओ ना। अब प्रभु तो फिर अपने और लीलाधारी देखते हैं कि इसके भाव क्या है, मतलब उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है। सदगुरु जो है वो कोई बाहर का खेल थोड़ी कर रहे हैं, वो आत्मा का आत्मा के साथ रिश्ता है, जरा देख रहे हैं इसके अंदर क्या चल रहा है। तो फरमाते हैं कि बांसुरी तो ऐसे बजावांगे, तू राधा बनेगी, तू राधा बनेगी। सोचो आपको अगर भगवान पूछे तो राधा बनेगी, <laughs> सोचो कैसा भाव रहेगा, कैसा भाव रहेगा। राधा का भाव क्या? वो राधा शब्द का उल्टा धारा, प्रेम की जो सतत धारा है, उनका नाम श्री राधा है। क्या प्रेम अथाह, मतलब श्री कृष्ण स्वयं ही अपनी प्रेममयी मूर्ति को उन्होंने रिफ्लेक्ट किया हुआ है, तो वो उनका राधा स्वरूप है। उनकी महिमा में मैं पूरी व्याख्यान गा सकता हूँ, इतना उनके प्रति भाव है। लेकिन अभी के लिए जो बात चली है, तो प्रभु ने पूछा बांसुरी तो ऐसे बजावेंगे तू राधा बनेगी?
अब वो उसने उसका जो जवाब था, जरा ध्यान सुनना, और हम फंस ना जाएं ऐसा कभी मौका मिले तो इसलिए भी चेतावनी के रूप में समझा रहा हूं बात को। तो भगवान ने जब कह रहे हैं कि तू राधा बनने को तैयार है, अब जो सोचो आपका जवाब क्या होगा। मान लो आप भगवान आपसे पूछते हैं हम बांसुरी बजाने को तैयार हैं, तो राधा बनेगी। अब इसमें पुरुष और स्त्री वाला कोई फर्क नहीं है, प्रेम की बात है, आप प्रेम रूप में है, क्योंकि सभी इस मामले में पुरुष स्त्रियां तो ये संसारी भेदभाव है ना, आत्माएं, सभी आत्माएं गोपियां हैं, और भगवान श्री कृष्ण या अपने इष्ट जो भी हैं आपके, जिनके प्रति भी प्रेम का भाव वास्तव में कुछ अलग है ही नहीं, तो इसलिए मैं उनको उस रूप में मानता ही नहीं। तो मतलब कि वो प्रेम का जो भाव है, क्या आपके अंदर अगर वो भाव है, आप कनेक्टेड हैं अगर, तो जरूर उनको आप उस रूप में मान कि भाई आप उनके प्रेम में पड़े हैं, तो राधा का भाव लेकर आना कि वो मेरे कन्हैया, मेरे भगवान है और मैं उनके प्रति राधा का, मेरा मन में राधा जैसा प्यार है। श्री सदगुरुदेव भगवान जी ने फरमाया क्या तू राधा बनेगी? अब उस स्त्री ने, उस भक्तानी ने संसारी उलझने बाहर से तो कह तो दिया, लेकिन अंदर में अभी पूरी तैयारी नहीं है। कह सकती थी हाँ स्वामी जी मैं राधा बनने के लिए तैयार हूं, लेकिन आसान नहीं है, ये बात समझ लेना। उसने कहा कि प्रभु इस जन्म में तो मेरी शादी हो चुकी है, मैं राधा नहीं बन सकती, अगले जन्म में मेरा प्रॉमिस रहा कि मैं राधा बन के आऊंगी। <laughs> गुरुदेव मुस्कुराए, कहते तो कहती कुछ शरीर, हमने तेरे शरीर को तुझसे कुछ लेना देना थोड़ी, हमें तो तेरी आत्मा से लेना देना है, तू कहती तो क्या फर्क पड़ता है इस बात से। गुरुदेव ने समझाया बाद में, तो कह दे उनका, अब हम बाद में फिर वो कहते कि नहीं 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 मैं तैयार हूँ। कहते ऐसे नहीं होता, एक बार वो भाव होता है, वो टाइम होता है, हमने तो कहा था, तो कहती तो बना देते तेरे को, क्या कमी थी। प्रेम स्वरूप बनाना है, वास्तविक तो प्रेम आत्मा और परमात्मा का रिश्ता है, पर इतना भाव कहां से आए? कोई मजाक थोड़ी है, कोई इतना आसान थोड़ी है, ये इतनी इतनी इजी नहीं होती ना बात। किसी ने गुरु मतलब परमात्मा के प्रति जो ये भाव है कि इतना परमात्मा को पाने के लिए इतना जो भाव होना चाहिए। गुरु नानक साहब फरमाते हैं, जिन जन को प्रभु दरस प्यासा, नानक ताको बल बल जासा। जिनके दिल में परमात्मा से मिलने की तड़प है, गुरु नानक साहब फरमाते हैं मैं कुर्बान हूं ऐसे लोगों पर जिन्होंने वो प्रेम अपने दिल में पैदा किया है।
ये इतना आसान मामला नहीं है जितना हम सोचते हैं, फिर भी परमात्मा की कृपा से ये ऐसा हो जाता है। तो धन्य है वो लोग जिनके दिल में ये प्यार पैदा हो जाता है, जो अपने सदगुरु को, अपने इष्ट के साथ हमेशा कनेक्टेड रहते हैं। तो कहते हैं कि जैसे जो उन्होंने जो भजन ये बोलती हैं कि श्याम तन श्याम श्याम मन श्याम ही हमारो धन, आठो याम उधो हमें श्याम ही सो काम है, काम ही श्याम ही ये श्याम जिए, श्याम बिना ना ही जिए, आंधे किसी लाकड़ी आधार नाम श्याम है। जिन्होंने प्रेम किया है उनके लिए तो यही वाली भाषा चलती है कि साच कहो सुन ले ओ सबे, जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभु पायो। तो धन्य है वो लोग जिन्होंने प्रेम किया है। आप भी मौका है, परमात्मा से प्रेम नहीं करेंगे तो किससे करेंगे? संसार के सारे बंधनों का प्रेम काट कर सबकी ममता ताग बटोरी, मम पद मन ही बांध बरी डोरी। भगवान राम फरमा रहे हैं कि सबके ममता के ताग धागे समेट ले, एक रस्सी बना ले और उसको परमात्मा के चरणों के साथ बांध दे, प्रेम भरी वो रस्सी बांध दे, तो फिर परमात्मा तुझे वहां पर तुझे मिल जाएगा। परमात्मा के साथ वो प्रेम का रिश्ता हो जाएगा। संसार से थोड़ा समेट अपने आप को और सारी ममता के रिश्ते परमात्मा के साथ जोड़ दे। क्या ये कनेक्शन बनता है? आपसे पूछ रहा हूं, क्या आपके दिल में ये प्यार का रिश्ता बनता है? अब ये आप बताएं।